So hey guys welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे हम लोग pi network के काफ़ी सारे लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मेन नेट माइग्रेशन अपडेट के बारे में। जितने भी लोगों का मेन नेट checklist का लास्ट स्टेप अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है वो लोग बिल्कुल खुश हो जाइए, क्योंकि एक बहुत ही गुड न्यूज आ चुका है मेन नेट माइग्रेशन को लेकर के। बेसिकली चालीस करोड़ पाई जो है मेन वॉलेट से डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट पे ट्रांसफर किया गया है, ताकि हम और आप जैसे नॉर्मल पायोनियर्स के वॉलेट पे पाई माइग्रेट हो पाए। इसके बारे में डिटेल्स में जानकारी आपको इस वीडियो पे मिलने वाला है। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे kyc के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जितने भी लोगों का kyc स्लॉट अभी तक नहीं मिला या फिर kyc pending है, उनके लिए भी जो है हमारे सामने गुड न्यूज आ चुका है, जो आप लोग इस वीडियो पे जानने वाले हो। एंड वीडियो के एंड तक हम लोग बात करेंगे open mainnet launch date के बारे में कि कब तक पाई का ओपन मेन नेट लॉन्च हो जाएगा, कब Pi Coin एक्सचेंज में लिस्टिंग होगा, कब ऑफिशियली हम Pi Coin को सेल करके Bank withdraw कर पाएंगे। सो वीडियो ओवरऑल बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप करें अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं मेन नेट माइग्रेशन अपडेट के बारे में। हम सभी को पता है जो पाई हम माइन करते हैं वो हमें pi network के एप्लीकेशन पे दिखता है, राइट। लेकिन वो पाई को अगर हमें सेल करना है या यूज करना है तो उसके लिए हमें KYC and mainnet checklist complete करना पड़ता है। मेन नेट checklist में नाइन स्टेप्स रहते हैं। जैसे ही सभी स्टेप्स कंप्लीट हो जाते हैं तो हमारा Pi Coin जो है वॉलेट में ट्रांसफर किए जाते हैं पाई कोर टीम के द्वारा। लास्ट स्टेप कंप्लीट होने में यूजुअली पंद्रह से बीस दिन टाइम लगते हैं, कुछ केसेस में ज्यादा टाइम भी लगते हैं। I know आप में से काफी सारे लोगों का लास्ट स्टेप अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उन सभी के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज मैं शेयर करने जा रहा हूँ। स्क्रीन पे आप लोग देख ही पा रहे होंगे, अभी रिसेंटली मेन वॉलेट से डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट पे 100 मिलियन पाई जो है ट्रांसफर किया गया है। और इस पूरे महीने की अगर बात करें तो लगभग 400 मिलियन पाई जो है डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट पे ट्रांसफर किए गए हैं, जिसको अगर आप करोड़ पे कन्वर्ट करोगे तो ये होता है 40 करोड़ पाई, यानी कि 40 करोड़ पाई डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट पे माइग्रेट किए गए हैं, ताकि हम और आप जैसे नॉर्मल पायोनियर्स के वॉलेट पे पाई माइग्रेट हो पाए। स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से माइग्रेशन प्रोसेस होता है। पहले एक मेन वॉलेट है, मेन वॉलेट से डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट पे पाई ट्रांसफर किया जाता है, देन डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट से नॉर्मल पायोनियर्स के वॉलेट पे पाई माइग्रेट होते हैं। और ये प्रोसेस मैनुअली किया जाता है। और आपको पता होगा पाई का कम्युनिटी जो है पचास मिलियन से भी ज्यादा है, तो इसीलिए लोगों का लास्ट स्टेप कंप्लीट होने में डिले हो रहे हैं। लेकिन जैसे कि आपने देखा चालीस करोड़ पाई जो है इस मंथ में ट्रांसफर किए गए हैं। ऑब्वियसली बात है ये सभी पाई जो है पायोनियर्स के वॉलेट में माइग्रेट होने वाले हैं। एंड माइग्रेशन स्पीड जो है पहले से कई गुना इंक्रीज हो चुका है। स्क्रीन पे आप लोग इसका प्रूफ भी देख सकते हो। अभी रिसेंटली एक सिंगल डे पे जो है छह करोड़ से भी ज्यादा पाई माइग्रेट हुआ है। ग्राफ देख के आप लोगों को पता लग ही रहा होगा कि माइग्रेशन स्पीड जो है अभी बहुत ज्यादा बूस्ट हो चुका है। टाइम फ्रेम में अगर हम लोग वन ईयर सिलेक्ट करेंगे फिर भी आप देखोगे कि अभी के टाइम पे सबसे ज्यादा पाई जो है माइग्रेट हो रहे हैं। तो ओवरऑल हम ये कहना चाहते हैं अभी तक अगर pending है टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। अगर आपने सभी प्रोसेस सही तरीके से कंप्लीट किया है डेफिनेटली आपका भी नंबर आएगा, आपका भी लास्ट स्टेप कंप्लीट होगा और जितने भी आपका ट्रांसफरेबल पाई है वो आपके वॉलेट में ट्रांसफर होगा। ओके, अभी हम लोग बात करते हैं kyc के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। सबसे पहले हम लोग pending kyc के बारे में बात करते हैं। देखो, जितने भी लोगों ने kyc करते वक्त कुछ ना कुछ मिस्टेक किया था उन सभी का kyc रिजल्ट अभी जो है फेल हो रहा है। साथ ही साथ उनको रीसबमिट का ऑप्शन भी दिया जा रहा है। तो अगर आपका kyc रिजल्ट काफी टाइम से pending था, आपको सिंपली पाई ब्राउजर ओपन करके kyc के ऑप्शन पे जाना है। तो आप ये देख पाओगे कि आपका kyc रिजल्ट फेल हुआ या नहीं, रीसबमिट का ऑप्शन मिला है या नहीं। अगर रीसबमिट का ऑप्शन मिलता है देन उस पर क्लिक करके दोबारा से आपको जो भी डिटेल्स पूछा जाएगा kyc के लिए वो फिल कर देना है। देखो, kyc के यूआई में जो है काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट किया गया है and maximum pending KYC result जो है अभी फाइनली अप्रूव होने लग रहे हैं या फिर फेल होने लग रहे हैं। तो सभी को दोबारा चांस दिया जा रहा है kyc के लिए। मेक श्योर कि आप कुछ भी गलती ना करो।
देखो।
kyc प्रोसेस इसीलिए इतना ज्यादा केयरफुली किया जाता है क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने एक डिवाइस पे मल्टीपल पाई अकाउंट चलाते हैं और सभी अकाउंट का kyc करना भी चाहते हैं, जो कि पाई के रूल्स का खिलाफ है। रूल्स के अकॉर्डिंग आप एक फोन पे एक ही आईडी चला सकते हो और एक अकाउंट का ऑनर जो है सिर्फ एक ही होना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने अपने फोन पे जो है कई सारे पाई अकाउंट लॉगिन किए, लॉग आउट किए, इसलिए उनका kyc जो है pending हुआ है या फिर उनको स्लॉट प्रॉब्लम हो रहे हैं।
ये
तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको रूल्स के अकॉर्डिंग चलना है, तो कुछ भी प्रोसेस में आपको दिक्कत नहीं आने वाले हैं। एंड आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको अभी तक kyc के लिए स्लॉट नहीं मिला है, राइट। तो मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप न्यूली pi network पे माइन कर रहे हो तो आपको कम से कम थर्टी डेज जो है माइन करना है, यानी थर्टी माइनिंग सेशन कंप्लीट करना है, तभी आप kyc के लिए एलिजिबल होते हो, तभी स्लॉट जो है आपको ऑटोमेटिकली दिया जाता है आपके पाई अकाउंट पर, ठीक है। और काफी सारे लोग ऐसे भी हैं जो काफी टाइम से माइन कर रहे हैं लेकिन अभी तक उनको स्लॉट नहीं मिले, तो इसका सिंपल सा मतलब है कि आपका अकाउंट जो है फेक अकाउंट में सरेंडर किया गया है, यानी कि आपने कुछ ऐसा एक्टिविटी किया होगा जो पाई के रूल्स के खिलाफ है। एग्जाम्पल, आपने अपने फोन पे एक से ज्यादा पाई अकाउंट क्रिएट किया होगा या फिर लॉग इन किया होगा या फिर अपने खुद के इंफॉर्मेशन से मल्टीपल अकाउंट क्रिएट करने का कोशिश किया होगा। देखो, अगर आपको लगता है कि आपने कुछ मिस्टेक किया है ऐसा, तो आपको वेट करना पड़ेगा, मे बी बाद में कुछ ना कुछ सोल्यूशन इसके लिए निकाला जाए पाई कोर टीम के द्वारा। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने कुछ भी गलती नहीं किया है और आप एक रियल माइनर हो, तो इसके लिए आप एक फॉर्म भी फिल कर सकते हो जो कि पाई कोर टीम के द्वारा ऑफिशियली लॉन्च किया गया है।
और तो
देखो, कुछ भी मिस्टेक नहीं किया है तो वो फॉर्म को फिल करके जो है आप अपना माइनिंग कंटिन्यू रखो। आई होप इन फ्यूचर आपको स्लॉट जो है दोबारा दिया जाए आपके पाई अकाउंट पर, क्योंकि ऐसा मैंने होते हुए देखा भी। मेरा एक रिलेटिव है जिसको काफी टाइम से स्लॉट नहीं मिल रहा था और वो तीन चार साल से माइन कर रहा है pi network पे, लेकिन वो माइनिंग कंटिन्यू रखा और रिसेंटली उसको kyc slot भी मिल गया। आप माइनिंग कंटिन्यू रखोगे और अपने अकाउंट को वेरीफाई करके रखोगे तभी आपको स्लॉट मिलने के चांसेस है। एंड इसके साथ साथ kyc का एक और इंपॉर्टेंट अपडेट मैं शेयर करना चाहता हूँ। आप में से काफी सारे लोगों का kyc रिजल्ट जो है अभी तक टेंटेटिव अप्रूवल शो हो रहा है, राइट। देखो, टेंटेटिव अप्रूवल मतलब आपका kyc पास हो चुका है लेकिन वो कंप्लीट पास नहीं हुआ है, कुछ एडिशनल चेक्स बाकी रहते हैं।
है।
जैसे वो चेक्स कंप्लीट होते हैं तभी आपका kyc रिजल्ट जो है कंप्लीट पास होंगे और जैसे ही कंप्लीट पास होंगे वहां पे आपको ग्रीन कलर का पास्ट लिखा हुआ आ जाएगा। टेंटेटिव अप्रूवल का सोल्यूशन भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ।
आपको सिंपली अपना पाई अकाउंट को जो है वेरीफाई करना है मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और फेसबुक से। जैसे आप वेरीफाई कर लोगे अपने अकाउंट को, डेफिनेटली आपका जो है टेंटेटिव अप्रूवल पास में कन्वर्ट हो जाएगा। मैक्सिमम लोगों का KYC टेंटेटिव अप्रूव होने का यही रीजन है कि वो लोग अपना अकाउंट को वेरीफाई करके नहीं रखे हैं। तो आपको जरूर से अपने अकाउंट को वेरीफाई कर लेना है या फिर सिक्योर कर लेना है। किस तरीके से हम अपने अकाउंट को सिक्योर कर सकते हैं, इसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, जरूर जाके वो वीडियो चेक कर लेना। I hope KYC के भी सभी अपडेट्स आप लोगों को पता चल चुके होंगे। अभी बात करते हैं आज के इस वीडियो के लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि है ओपन मेननेट लॉन्च डेट। देखो, चार पांच साल से भी ज्यादा हो चुका है pi network को रन करते हुए, लेकिन अभी तक इसका ओपन मेननेट लॉन्च नहीं हुआ है। अभी तक पाई ऑफिशियली किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट नहीं हुआ है। ऐसे में काफी सारे लोगों का ये कहना है कि आने वाले टाइम पे पाई जो है कभी भी लॉन्च नहीं होंगे। देखो, मैं आप लोगों को बता दूं, पाई जो है ऑफिशियली ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं। इसके मेन नेट के अभी सेकेंड पार्ट के लिए हमें वेट करना है, जो कि है open mainnet.
है।
Open mainnet कब लॉन्च होगा इसके रिगार्डिंग फिक्स डेट तो नहीं है, लेकिन कुछ गोल्स जो है कंपनी ने शेयर कर दिया है। जैसे ये गोल्स फुलफिल होते हैं हमें ओपन मेननेट देखने को मिल जाएगा। पाई जो है एक्सचेंजेस में लिस्ट होते हुए हमें दिख जाएगा। एंड ये गोल्स या टारगेट क्या है ये भी आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। बेसिकली सबसे पहला गोल है KYC का।
अभी
9.45 मिलियन से भी ज़्यादा KYC हो चुके हैं। 15 मिलियन का टारगेट रखा गया है KYC के लिए। एंड KYC में जितना इंप्रूव किया जा रहा है, उम्मीद करता हूँ कि जल्द से जल्द KYC का टारगेट जो है कंप्लीट हो जाए। इसके बाद है पाई माइग्रेशन, तो 4.64 मिलियन लोगों के वॉलेट में जो है पाई ट्रांसफर हो चुके हैं, यानी कि उनके मेननेट checklist कंप्लीट हो चुके हैं।
जाए
ये टारगेट जो है 10 मिलियन का रखा गया है। थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को माइग्रेशन का डाटा भी शेयर किया है, आपको पता चल ही गया होगा कि माइग्रेशन में जो है बहुत ही ज़्यादा स्पीड अप किया गया है एंड माइग्रेशन का ये जो टारगेट है ये भी बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है।
जिससे
एंड लास्ट जो टारगेट है वो है डैप का, यानी कि डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस का। अभी तक जो है 50 से भी ज्यादा एप्लीकेशन बिल्ड हो चुके हैं पाई के इकोसिस्टम पर। बेसिकली 100 एप्लीकेशंस का टारगेट रखा गया है। जैसे ही 100 एप्लीकेशंस हमें मिल जाएंगे तो डैप्स का भी जो है टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। ये तीनों टारगेट जैसे ही कंप्लीट होते हैं हमें पाई का ओपन मेननेट देखने को मिल जाएगा।
और
मैं अपना प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग अगर बताऊं तो 2024 के एंड में या फिर 2025 के स्टार्टिंग पे ही हमें पाई के ओपन मेननेट देखने को मिलेगा। आपको क्या लगता है, आप अपना प्रेडिक्शन जो है कमेंट में जरूर बता सकते हो। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा।
हो।
अगर हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। pi network के बारे में और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जा करके पाई का प्लेलिस्ट आप लोग चेक कर सकते हो।
और।
स्क्रीन पे भी आपको पाई का प्लेलिस्ट हो रहा है, वहां से भी जाके वीडियोस को आप लोग देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।